वीडियो की शुरुआत खूबसूरत से फ्लावरिंग प्लांट्स के साथ। Hello everyone, welcome to all. आज का मेरा वीडियो ऐसे प्लांट्स पर है जो कि बहुत ही इजीली ग्रो हो जाते हैं और जिनके ऊपर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप बिगनर्स हैं, यानी आपको अभी-अभी गार्डनिंग का शौक़ आया है, तो आप इस तरह के प्लांट्स लगा सकते हैं, क्योंकि इस तरह के अगर हम शुरू में प्लांट्स लगाते हैं तो जब वह चलने लग जाते हैं तो हमारी होप बन जाती है, तो नेक्स्ट टाइम फिर हम और ज़्यादा जोश के साथ गार्डनिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, Portulla और mosgrass ये ऐसे प्लांट्स हैं जो बहुत ही ईजी ग्रोइंग होते हैं और अगर आप इन्हें एक बार लगाएंगे तो परमानेंट आपके घर में बने रहेंगे, यानी इनके ऊपर ज़्यादा मेहनत की भी आवश्यकता नहीं है और उसके बाद ज़्यादा इसके ऊपर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है कि हम अब इसमें फर्टिलाइज़र डाल रहे हैं या इसको हमें ज़्यादा बार-बार इसको कोई खाद वगैरह दे रहे हैं, प्रॉपर पानी का ध्यान दे रहे हैं। इसमें किसी भी चीज़ का ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। आप बस इतना ध्यान रख लें कि ये फ्रेंड्स एक तरह के सेकुलेंट प्लांट्स की श्रेणी में आते हैं, तो आप इनको ज़्यादा पानी ना दें, क्योंकि ज़्यादा पानी देंगे तो यह गल जाएंगे। बस आपने इतना ध्यान रखना है कि जब इनकी मिट्टी सूख जाए तो तब इसमें पानी दें। यह परमानेंट बने रहते हैं, यानी सर्दी गर्मी एक से बने रहते हैं, लेकिन इनमें जो फ्लावर्स आते हैं वह केवल गर्मियों में ही आते हैं, सर्दियों में इनमें फ्लावरिंग नहीं होती है। आ, जब दिसंबर से फरवरी तक का मंथ होता है उस टाइम केवल इसकी फ्लावरिंग रुकती है। हालांकि ये सर्वाइव उस टाइम भी करते हैं, केवल उस टाइम इसकी पत्तियां ही होती हैं, ग्रो करती रहती हैं, फ्लावर्स नहीं आते हैं। फ्लावर्स फिर मार्च से लेकर नवंबर तक के महीने तक, यानी नवंबर मिड तक इसमें फ्लावर्स आते रहते हैं। यह पूरा गर्मी का plant है, यानी आप इसे जितनी ज़्यादा धूप प्रोवाइड करवाएंगे उतने ज़्यादा इसमें फ्लावर्स आएंगे और यह पौधा खिला खिला रहेगा। अगर आपने इसे शेड में रख दिया तो यह थोड़ा सा मुरझाया सा हो जाता है, यानी इसकी पत्तियां थोड़ी अपने आप को श्रिंक कर लेती हैं और इसमें flower भी नहीं आते हैं। अगर आपने इसे धूप में रखा तभी इसमें flower आएंगे और इसकी पत्तियां भी एकदम निखर के खिली खिली सी लगेंगी। तो आप इसे प्रॉपर धूप में रखें और पानी कम दें, यानी इसमें पानी इसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही दें। जब आपको लगे कि मिट्टी ड्राई हो गई है तब इसमें पानी दें। इसके अलावा आप इसे किसी भी तरह की मिट्टी में लगाएंगे उसमें भी यह बहुत अच्छे से चलेगा। देखिए, इसको आप छोटी से छोटी बोटल्स में भी लगा सकते हैं। आ, मैंने इसे एक छोटी सी बोतल में बीच में होल कर करके लगाया हुआ है, तो चारों तरफ से इसकी जो शाखाएं हैं वो निकल रही हैं। तो बहुत ही जब फूल खिलेंगे, देखिए बर्ड्स काफ़ी आए हुए हैं, तो जब फूल खिलेंगे चारों तरफ से तो बहुत ही प्यारे लगेंगे। तो आप इसको छोटे से छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं। एक मैंने देखिए आप अलग तरीके से लगाया हुआ है, मैंने गमले में ऊपर छोटी बोतल को काट के और फिर उसमें होल करके लगाया है। तो इस तरह से आप इसके डिफरेंट डिफरेंट तरीके से भी लगा सकते हैं, तो अच्छे लगते हैं।
इसे हैंगिंग बास्केट में मैंने बताया है कि लगाना बहुत इजी भी होता है, सुंदर भी लगता है और दूर से ही जब दिखते हैं तो बड़े प्यारे लगते हैं। तो आप इसे जब लगाएं तो इसके लिए कोई विशेष मिट्टी का ध्यान ना रखें कि आप इसे इसके लिए कोई खाद वाली मिट्टी या फिर इसे सैंडी soil में लगाना है। आप किसी भी तरह की मिट्टी में लगाएंगे ये बहुत आसानी से चलेगा। ये देखिए मैंने छोटे से पॉट में लगाया है, इसमें भी ये बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो यानी कहने का मतलब है कि इसके लिए बहुत ज़्यादा बड़े पॉट की आवश्यकता नहीं है। आप किसी छोटे से पॉट को, यानी किसी, ये देखिए मैंने प्लास्टिक की बोटल्स को काट काट के भी लगाया हुआ है और आप इसे एक बार अगर अपने घर में लगाएंगे तो उसके बाद ये ग्रो होता ही रहेगा। और क्योंकि ये कभी भी ख़राब होने वाला plant नहीं है, क्योंकि इसको कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। तो जैसे ही आपका ये अच्छे से ग्रो हो तो आप इसकी कटिंग काट काट के फिर अलग प्लांटर में लगाते रहें तो आइए और ग्रो होता रहेगा। तो फ्रेंड्स इस तरह के प्लांट्स लगाने चाहिए क्योंकि इस तरह के प्लांट्स बहुत ही ईजी ईजीली उग जाते हैं और इनमें फ्लावर्स जब आते हैं तो बहुत ही सुंदर लगते हैं और बड़े प्यारे लगते हैं। इसी तरह से जो mossgrass है उसमें भी, Portulla में भी इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट कलर्स आते हैं और और mossgrass है उसमें भी अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर्स आते हैं। तो आप मिक्स एंड मैच करके लगाइए, बड़े प्यारे लगेंगे। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, thank you.